तीन अंकों वाली संख्या बूझना। पाँच वाई एक ऋण तेईस वाई बराबर तीन सौ पच्चीस में वाई का मान क्या होगा? बाएँ पक्ष की संख्याओं को स्थानीय मान के रूप में लिखें। कोष्ठक में 500 धन दस वाई धन एक ऋण कोष्ठक में 200 धन 30 धन वाई बराबर 325 501 ऋण 230 धन दस वाई ऋण वाई बराबर 325 दो सौ इकहत्तर धन नौ वाई बराबर तीन सौ पच्चीस, नौ वाई बराबर चौवन, अतः वाई बराबर छः। उदाहरण दो, ए बी गुणा ए बी बराबर ए सी सी। हल। संख्या ए बी का विस्तारित रूप है दस ए धन बी, इसलिए हम ए बी गुणा ए बी को लिख सकते हैं दस ए धन बी गुणा दस ए धन बी, या इनको जब हम आपस में गुणा करेंगे तो मिलेगा सौ ए का वर्ग धन बीस ए बी धन बी का वर्ग। ये हो गया हमारा समीकरण नंबर एक। इसी तरह से गुणनफल हमारा था ए सी सी, इसको हम विस्तारित रूप में लिख सकते हैं सौ ए धन दस सी धन सी। ये हो गया हमारा समीकरण नंबर दो। अब हम समीकरण एक और समीकरण दो की इकाइयों की तुलना करते हैं, तब हमें मिलता है सौ ए का वर्ग बराबर सौ ए, या हम कह सकते हैं कि ए बराबर एक। इसी तरह से दूसरी इकाई की तुलना करें तो हमें मिलेगा बीस ए बी बराबर दस सी, और इसलिए हम कह सकते हैं कि दो ए बी बराबर सी।
और तीसरी इकाई की तुलना करने पर हमें मिलता है b का वर्ग बराबर c। ये हमारा हो गया समीकरण नंबर तीन, ये हो गया चार और ये हो गया पाँच। चूँकि समीकरण तीन में हमने देखा कि a बराबर एक है, इसलिए समीकरण चार से हम लिख सकते हैं कि दो बी बराबर c। और समीकरण पाँच में b का वर्ग बराबर c में इसे रखने पर हमें मिलता है b का वर्ग बराबर दो बी, या हम इसे लिख सकते हैं b का वर्ग ऋण दो बी बराबर शून्य या b b ऋण दो बराबर शून्य। यहाँ से हमें b के दो मान मिलते हैं, b बराबर शून्य या b ऋण दो बराबर शून्य। इसे हम लिख सकते हैं b बराबर शून्य या b बराबर दो। लेकिन b बराबर शून्य संभव नहीं है, क्योंकि यदि b बराबर शून्य हो जाता है तो समीकरण चार से आप देख सकते हैं कि चूंकि दो बी बराबर c है, इसलिए दो गुणा शून्य बराबर c या शून्य बराबर c, तो हमें b और c दोनों के मान शून्य मिलते हैं। अतः b बराबर शून्य संभव नहीं है, क्योंकि b और c दोनों अलग-अलग अंक हैं। तो हमें यहाँ से मिलेगा b बराबर दो, और इसलिए जब हम समीकरण नंबर पाँच में b का मान रखेंगे तो c का मान मिलेगा, यानी समीकरण नंबर पाँच से चूंकि b का वर्ग बराबर c है, इसलिए दो का वर्ग बराबर c या चार बराबर c। अतः हमें उत्तर मिला a बराबर एक, b बराबर दो और c बराबर चार। अतः हमारा हल होगा बारह गुणा बारह बराबर एक सौ चवालीस।